आज सुबह से मोसम ने अपना रंग बदल लिया है जिस कारण सुबह घना कोहरा देखने को मिला शरत पूर्णिमा के बाद मोसम में शरत रितु आ जाती है आज सुबह गुलाबी ठंड के साथ घना कोहरा भी छाया हुआ था वहन भी दिकाई नहीं दे रहे थे बताया जाता है कि कोहरा गिरने के बाद पानी गिरना बंद हो जाता है जिसके कारण किसानों को भी फायदा हो सकता है वहीं किसान ने बताया कि शरत पूर्णिमा के बाद शरत रितु का आगमन होता है जिसके कारण हलकी फुलकी ठंड भी शुरू हो जाती है इसा कहा जाता है कि शरत रुदू का अगमन हुआ है जो पूर्णीमा थी शरत पूर्णीमा चार महिने की जो चोमा सा बोलते है जिनको बरसात का जो समय है वो समाप तो हो गया और बारिस से भी रहात मिली और कोगरे का गिरना ये संकेत है कि अब शरत रुदू का अगमन हो च झाड़ो प्रैबिंढ your